Hello guys my name is Pravir और आज की डेट है twenty ninth of December 2022 और आज हम बात करने वाले हैं easy my share trip के बारे में। तो बेसिकली ये शेयर में कुछ दिन पहले बहुत अच्छा मोमेंटम हुआ था, ठीक है? बहुत ही अच्छा इसने मोमेंटम किया और ये बहुत अच्छा मोमेंटम होने की रीजंस भी बहुत सारे because पहले तो आप देखेंगे यहाँ पे तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और बहुत ही लंबा कंसोलिडेशन होने के बाद में ये मोमेंटम होना लाजमी था और हुआ। और जिन लोगों के पास में ये शेयर होल्डिंग पे था, जिन लोगों ने टाइम पे ख़रीद लिया, उनको इसका फ़ायदा हुआ और बहुत से लोगों को जिसका जो है फ़ायदा नहीं हुआ इस मोमेंटम का, ठीक है। तो इसी की वजह से ये सस्टेन भी नहीं कर पाया और लगभग जो है वहाँ से नीचे आ गया। ऑब्वियसली मार्केट भी डाउन हो गया था तो उसकी वजह से, ठीक है, और थोड़ा सा इसमें गिरावट देखने को मिली। बट इंटरेस्टिंगली मुझे ऐसा लगता है गाइस कि इसमें चांसेस बहुत है कि ये ऊपर जाए। एक अंडर वैल्यूड स्टॉक मुझे लगता है मेरे हिसाब से, मेरे पर्सपेक्टिव के हिसाब से, मेरे एनालिसिस के हिसाब से, बाकी किसी का भी कुछ भी और राय हो सकती है, ठीक है, ऑब्वियसली। तो अभी मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ गाइस। तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से इसमें मोमेंटम होने के चांसेस है और एक अच्छा खासा हमको जो है एक मोमेंटम हमें कैप्चर करने को देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे लगभग ये जो लो बना है, ठीक है, वहाँ से एक बहुत ही अच्छा कैंडल बना, यहाँ पे बहुत अच्छा मोमेंटम हुआ। उसके बाद में ये ऊपर निकल गया बट इसको ये क्रॉस नहीं कर पाया, ठीक है, वहाँ से फिर से प्रॉफिट बुकिंग हुआ, नीचे आ गया, ठीक है। आज भी लगभग इसमें रेड कैंडल ही बना और मोमेंटम डाउनवर्ड ही था, ठीक है। तो अभी इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल में आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे ये एक लेवल बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, लगभग fifty five fifty six rupees के आसपास में, फिफ्टी सेवन रुपीज़ के आसपास में, ठीक है। तो यहाँ से अगर ये इसको क्रॉस करके, ये जो कैंडल बनी है इसको क्रॉस करके अगर ये ऊपर निकलता है तो इसमें बहुत अच्छा मोमेंटम हो सकता है, ठीक है। तो मोमेंटम कब कहाँ तक हो सकता है वो डिपेंड करता है कि मार्केट किस दिशा में जा रहा है, मार्केट का ओवरऑल सिनेरियो क्या है। Because अगर कोविड की जो न्यूज़ है वो और आती रही और जो है माहौल थोड़ा सा ख़राब होने लगा तो ऑब्वियसली मार्केट में सारे ही शेयर डाउन होंगे और ये शेयर भी है उसमें से एक। तो गाइज सो गाइज अगर ये ऊपर जाने लगा तो लगभग ये सेवेंटी रुपीज़ के आसपास आप इसका टारगेट लेके चल सकते हो, ठीक है। और सेवेंटी के आसपास ये फिर से हॉल्ट करके थोड़ा सा ही कंसोलिडेट हो सकता है और वहाँ से फिर से अपवर्ड मोमेंटम हो सकता है। सो ठीक है guys, that was the analysis from my side for this stock. And if you learn something new in this video, please make sure to like this video. Channel को सब्सक्राइब जरूर करके रखना because ऐसे ही शेयर के न्यूज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। So that's it, thank you for watching.